नमस्कार अभी हाली में तेरा माई को जब से इंडिया ने गोशना कियेगी गेहों के एक्सपोर्ट पर बेन लगाया गया तब से पूरे विश्व में हाहा कार मचके अमेरिका जैसा देश भी कहने लगा कि बारत का ये कदम बहुत ही कहलत अभी हाली में जी सेवन देशों की म देश मिलके ही है संगटन बना है इसमें फ्रांस जर्मनी जापान अमेरिका ब्रिटेन कनाड़ा और इटली जैसे देश वहां पर अमेरिका ने कहा था कि बारत का ये कदम गलत समय पर उठाया गया बारत के इस कदम से पूरे विश्व में भूक मरी आ जाए जाए वही अमे बारत के सामने गिडगडा क्योरा है जबकि बारत इतना निर्यात नहीं करता है गेहूं का बहुती कम मात्रा में गेहूं का निर्यात करता है पूरे विश्व की मात्रा देखी जाए तो फिर भी अमेरिका बारत के सामने क्यों गिडगडा है जो देश कापी समय पहले बारत को बिकरियों को देश का दर्जा दे चुगा है आज वारत के सामने कि गिगी बन गई उसकी और घिर गिडर आये कि आप एक्सपोर्ट बेन ना करें एक्सपोर्ट बेन करेंगे तो हमारे नुडल्स और हमारे ब्रेड के खाने के लाले पड़ जाएंगे आखिर ऐसा क्यों गय आने लगी क्या बारत में भी भूक मरी का संक्ट आने लगा भारत के बेन लगाने के पीछे रीजन क्या रहा है इन सब सौलों का जवाब अपन जानेंगे आईए देखते हैं विस्यू के अगर गेहों उत्पादक देश के बारे में अगर अगर अपन बात करें विस्यू के तो सबसे ज़्यादा अगर आप बात करें तो चीन सबसे ज़्यादा गेहों का उत्पादन करता है उसके बाद नमबर आता है बारत का देखिया आप चीन वन थर्टिफॉर मेट्रिक टन बारत एकसो साथ मेट्रिक टन उसके बाद नमबर आता है रोस का 85 मेट्रिक टन उसके बाद अमेरिका 49 मेट्रिक टन उसके बाद युक्रेन 24 मेट्रिक टन उसके बाद कनाडा उसके बाद top 10 में आता है मनुदरब निरियाद में बारत नंबर 2 या नंबर वन पर position नहीं रखता है क्यों क्योंगि बारत के पास में इतनी सारी खपत हैं गेहों की इसलिए बारत गेहों का निरियाद बहुत कंप करता है अब top तो फाइट निर्यातक टेस्ट देखिया आप विस्व के सबसे ज़्यादा निर्यातक टेस्ट अगर रूस रूस सबसे ज़्यादा निर्यात करता है गयों का सबसे नंबर वन पोजिशन पर आता है रूस उसके बाद आता है अमेरिका उसके बाद कनाड़ा फ्रांस और यूक लेकरते हैं लेकिन आपको पता है अभी रूस औरuplya के बीच में यूद्य चल रहा है और वहां से गेहों का नि Recht नहीं हो रहा है यानि 30 परशान गेहों का निर्यात पूरे विश्व में बंद पूर। कि तो पहले से ही पूरे विश्व में गहुं के मारा मारी इहां रूस और wurden चल दूरी चलिए। इस Way के वीछ में बहुत दिया तो वह भी कहते हैं और कि आज मेör कांज और गया तो अमेरिका और जी फिर्यों देसों के वीछuntaम खलबली मच गई के पहले से 30 परसंट के हूं तो पहले से विच में आनी रहा है उसके वाला भारत ने भी कर दिया कि एक बात यह भी देखिया भारत का भी निर्यात दिन बर दिन साल बढ़ता रहा देखिया दो जार सत्रा अठाव में भारत में 3.20 लाग टन का निर्यात किया 2018 में 2.26 2019 20 में 21.03 लाग मेत्रिक टन 2020 में 20.80 लाग टन वो 2021 22 में इच्छोतर पॉइंट 50 लाग टन का निर्यात किया तो साल बर साल भारत का निर्यात इंक्रीज होता गया यानि ये भारत अभी पहले टोप में तनन नई था लेकिन अभी टोप तेन में इस्तान आ गया है गहुं निर्यात के मामले में जनॉवरी 2021 में 6932 क्रोड का गहुं रुपे का गहुं निर्यात किया था और अभी 2020 में 2.3 कर चुका है भारत अभी 2022 में जब भारत लगा ना उस से पहले पहले 2.30 क्रोड का गहां निर्याद कर चुका था वाग उसके बाद भारत लगा दिया भारत के घ्राख त्पूरादेश है नेपाल है इंडोनेशिया है इस तरी लंका यमन அम अम एलेशिया कतर यह सारे भारत के दस या बारा countries हैं जो बारा से गहू लेते हैं अगर आपन बारत का गहू निर्यात की बात करते हैं पूरे विस्रों में तो बारत फ़र प्पांट आपको विकरियों की दर्चा दिया था इस अमेरिका ने वो भी अपन जानेंगे देखिया बारत ने बेंग क्यों किया सबसे नंबर वन महेंगाई बेंग भारत का बेंग करने के कारण एक यही रहा महेंगाई आप अभी चार पाच महीने पेले गेहूं का आटा 28 रपए किलो विकरा था और आज 35 रूपए किलो की रेट पहुच गई देखिया और जब गेहूं समर्तन मुल्य पर विकरे थे पिसले साल 2050 कि रेट पर आज मार बारत में भी गेहूं के पुथी महेंगई बढ़ेगी तो बारत को लगा किया अगर अब इस टोप नहीं किया जाएगा तो गहों की मांग बढ़ जाएगी और महेंगई और बढ़ेगी और जब गरीब तब्यों के लोग हैं उनको गहूं नहीं मिल पाएगा तो में तन यानि कितना अंतरा है उत्पातन कम होने कारण गर्मी जहां मेदानी इलोगों में गर्मी ज्यादा पड़ी और भारत में उत्पातन कम हो पाए इसलिए भारत ने भी 5.5 पांच मेट्रिक टन गेहूं रिप्लेस किया है अभी जो परदान मंतरिक खाद्य सुरस्ता योदना चलती है उसमें 5.5 तन गेहूं की जगत चावल दिया रहा है गरीब लोगों को तो इस कारण से भारत ने गेहूं में गेहूं का बेन किया है एक्सपोर्ट के लिए मैं बात बात लिए कि भारत को बिकारियों का मिलक कांवि निस सुपेंसेट की बात है जब भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ तब अमेरिका के लोगों को गेहूं खिला पाता है तो उस वक्त अमेरिका ने बारत ने बात लाल बहदूर सास्त्री प्रदान मद्री थे, उन्हेंने युद्ध समय पर ही खतम किया और युद्ध विझे होने पर ही खतम किया तब अमेरिका के अग्बार में चपा की बारत बिखारीयों का मुल्क है, बारत में गेहूं बराबर नहीं होते हैं इसलिए वो एक विकारियों को मुलक कर दर्जा दिया था तब लाल बादूर सास्त्री ने जए जवान और जए की सन का नारा दिया था और तब भारत के लोगों के कहा था कि एक वक्त की रोटी खाएं और भारत में गहूं का उत्पादन बढ़ाने की कोशिस करें तब से भारत में गहूं दिरिये दिरिये बढ़ने लगा और आज ये इस्तिति हुई कि आज भारत गहूं निर्याद करता है अपने हिस्से के तो गहूं रखता है और भारत की यहूं आज इस पोजिशन पाया एक निर्याद करता है लाल बहुतरी सास्त्री के बात में जब इंद्रा गांधी हुई तब भी गहूं आयाति किया जाता अमेरिका से जब इंद्रा गांधी एक बार अमेरिका गई थी तब भी आखे एक अग गहूं का निर्याद बंद न करें लेकिन जब एक समय था इसी अमेरिका ने भारत को बिखारियों का मुल्क आता है तो कहते हैं ने कि समय सब का आता है इसलिए समय के अनुसार चले समय क्या पता कब पलट मार जाए